Welcome to LearnTogether. मैं हूं संजना और हम लोग देख रहे हैं Bihar STET से संबंधित क्वेश्चंस को। Bihar STET में जो क्वेश्चन पूछने वाले हैं उसे चैप्टर वाइज यहाँ पर हम लोग कवर कर रहे हैं। ये पेपर 1 के लिए है, तो अपना टाइम बिना गंवाए यहाँ पर आते हैं हम लोग अपने प्रश्न पर। तो प्रश्न हमारा यहाँ पर क्या बोल रहा है, तो प्रश्न हमारा है कि लोकतंत्र के बारे में, लोकतंत्र के बारे में इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है। तो लोकतंत्र के बारे में जो गलत कथन है उसे हमें बताना है। तो यहाँ पर क्या बोल रहा है कि लोकतांत्रिक देश में लोगों को विरोध करने की आज़ादी नहीं होती है। लोकतांत्रिक देश में लोगों को विरोध करने की आज़ादी नहीं होती है, ये जो कथन है ये गलत है। Right answer option C. अगला है, इनमें से किससे लोकतंत्र के विस्तार में मदद मिलती है? कौन सा है जिससे लोकतंत्र के विस्तार में मदद मिलती है? तो लोगों का संघर्ष। क्या होता है? लोगों का संघर्ष। Right answer option D. Next, Nepal में उग्र राजनीतिक दल को कहा जाता है। नेपाल में जो उग्र राजनीतिक दल है उसे क्या कहा जाता है? माओवादी कम्युनिस्ट पार्टी। क्या कहा जाता है? माओवादी communist party. Right answer is option A. अगला है, चिली में पिनोशे का सैनिक शासक कब समाप्त हुआ? चीनी में पिनोशे का सैनिक शासन कब समाप्त हुआ? राइट आंसर ऑप्शन सी, 1988 में। अगला है, लोकतंत्र के विस्तार का वर्तमान चरण प्रारंभ होता है। लोकतंत्र के विस्तार का वर्तमान चरण जो है ये प्रारंभ होता है कब से? तो वर्तमान चरण प्रारंभ होता है 1980 से। कब से होता है? 1980 से। Right answer option B. Next, वर्तमान समय में किस शासन व्यवस्था को विश्व में सबसे लोकप्रिय सर्वोत्तम माना जाता है? तो लोकतंत्र को विश्व में सबसे लोकप्रिय और सर्वोत्तम माना जाता है। Right answer option B. अगला, सोलिडरिटी वर्ग का संगठन। सोलिडरिटी वर्ग का संगठन जो है ये मजदूर वर्ग है। Right answer option D. आगे देखेंगे इसमें पोलैंड में सोलिडरिटी में सीनेट के सभी 100 सीटों के लिए चुनाव लड़ा। इस चुनाव में सॉलिडरिटी को कितने सीट पर सफलता मिली? कितने सीट पर सफलता मिली? तो 99 सीटों पर सफलता मिली। Right answer option D. अगला है, जारुजलेस्की का शासन निम्नलिखित में से किस देश पर था? तो ये था पोलैंड पर। Right answer option C. इनमें से कौन सा कथन सही है? कौन सा कथन सही है? तो फ्रांस में 1789 ईस्वी की क्रांति ने लोकतांत्रिक शासन की नींव डाली, ये कथन जो है वो सही है। Right answer option C.
चिली में लोकतंत्र की वापसी किस प्रकार हुई? चिली में लोकतंत्र की वापसी सैनिक तानाशाही का अंत करके हुई। राइट आंसर ऑप्शन ए। अगला, पाकिस्तान में जनरल मुशर्रफ ने किस वर्ष सत्ता पलट द्वारा सैनिक शासन स्थापित किया था? ऐसा उसने किस वर्ष में किया था? तो 1999 में किया था। राइट आंसर ऑप्शन सी। अगला, नेपाल नरेश ज्ञानेंद्र ने कब निर्वाचित सरकार को पदच्युत कर दिया था? कब किया था? तो 2005 में किया था। राइट आंसर ऑप्शन ए। अगला देखेंगे कि नेपाल में संविधान सभा के चुनाव कब संपन्न हुए? तो संविधान सभा का चुनाव 2008 में संपन्न हुआ। कब हुआ? 2008 में। राइट आंसर ऑप्शन सी। अगला, डॉक्टर रामवरण यादव किस देश के राष्ट्रपति हैं? डॉक्टर रामवरण यादव जो हैं वो किस देश के राष्ट्रपति हैं? तो ये हैं नेपाल के। कहाँ के हैं? नेपाल के। Right answer is option D. अगला है, निम्नलिखित में से कहाँ प्राचीन समय में लोकतंत्र का उदाहरण नहीं मिलता है? प्राचीन समय में लोकतंत्र का उदाहरण नहीं मिलता है मगध का Pataliputra. Right answer is option D. इसके आगे देखेंगे कि नेपाल में लोकतंत्र की वापसी कब हुई? नेपाल में लोकतंत्र की वापसी 2006 में हुई। Right answer is option C. Next है, लेक वालेसा के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? कौन सा कथन इसमें से सही नहीं है? तो यह साम्यवादी सरकार के नेता थे, ये कथन जो है ये गलत है, तो राइट आंसर ऑप्शन ए। अगला है, अमेरिका द्वारा सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार किस वर्ष अपनाया गया था? तो ये किस वर्ष अपनाया गया था? तो 1965 में अपनाया गया था। Right answer option C. Next देखेंगे, चिली में सैनिकों द्वारा किस वर्ष सल्वाडोर आदे के शासन का तख्ता पलट कर दिया गया था? तो ऐसा 1973 में किया गया था। Right answer option A. Next, Poland में राजतंत्र की स्थापना से पहले कौन सी स्थिति नहीं थी? कौन सी स्थिति नहीं थी राजतंत्र जनतंत्र की स्थापना से पहले? तो जनता को अपनी सरकार को चुनने की स्वतंत्रता नहीं थी। राइट आंसर ऑप्शन डी। किसने कहा था जब देशद्रोह करने वाली ताकतें अपनी सत्ता पूरी तरह कायम कर लेंगे तब भी चोलों के लिए के लोग उस अधिकार की दौड़ से पार पा लेंगे? तो ये किसने कहा था? तो ये कहा था सतनाडोर आदि आयेद ने। सतनाडोर आयेद ने। राइट आंसर ऑप्शन ए। अगला देखेंगे, अगस्तो पिनाशो। अगस्तो पिनाशो द्वारा शासन सत्ता पर अधिकार जमाना उदाहरण है। तो ये उदाहरण है सैनिक तख्ता पलट का। किसका है? सैनिक तख्ता पलट का। Right answer option B.
अगला है, लोकतंत्र के बारे में इनमें से कौन सा कथन सही है? कौन सा कथन है जो लोकतंत्र के बारे में सही है? तो लोकतंत्र का क्रमिक विकास हुआ है। राइट आंसर ऑप्शन बी। आगे देखते हैं, लोकतंत्र का अंग्रेजी रूपांतरण डेमोक्रेसी शब्द निम्नलिखित में से किस भाषा से लिया गया है? तो किस भाषा से लिया गया है? ग्रीक से लिया गया है। राइट आंसर ऑप्शन सी। अगला, आंग सान सू की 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 का संबंध निम्नलिखित में से किस देश से है? तो इसका संबंध म्यांमार से है। कहाँ से है? Myanmar. Right answer option D. अगला देखेंगे, स्वतंत्रता, समानता और भ्रातृत्व नामक लोकतंत्र के तत्व किस क्रांति द्वारा स्थापित किए गए थे? तो right answer is option B, फ्रांसीसी क्रांति। लोकतंत्र में निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार लोगों को प्राप्त नहीं होता है? कौन सा अधिकार लोगों को प्राप्त नहीं होता है? तो हड़ताल करने का अधिकार नहीं होता है, संघ एवं संगठन बनाने का अधिकार नहीं होता है, विचार अभिव्यक्ति का अधिकार नहीं होता है। तो इस प्रकार से उपरोक्त सभी होगा। राइट आंसर ऑप्शन डी। अगला है, सुरक्षा परिषद के सदस्यों की संख्या कितनी है? सुरक्षा परिषद के सदस्यों की संख्या पंद्रह है, जिसमें पाँच स्थायी तथा दस अस्थायी सदस्य होते हैं। Right answer option C. Next, निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य को सुरक्षा परिषद में वीटो का अधिकार प्राप्त नहीं है? सुरक्षा परिषद में वीटो का अधिकार इनमें से किसे प्राप्त नहीं है? तो right answer option number D, Bharat को प्राप्त नहीं है, क्योंकि ये स्थायी सदस्य नहीं है। चीलो के पिनाशे सरकार का पतन किस वर्ष हुआ? चीलो के पिनाशे सरकार का जो पतन है वो उन्नीस सौ अट्ठासी में हुआ। कब हुआ? उन्नीस सौ अट्ठासी में। अगला देखेंगे, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ है? तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का जो मुख्यालय है वो द हेग में है। Right answer option B. Chile में लोकतंत्र की बहाली कब हुई? तो चिली में लोकतंत्र की बहाली सन 1906 में हुई। राइट आंसर ऑप्शन सी। अब देखेंगे यहाँ पर अगला क्वेश्चन, इन कथनों में कौन सी ऐसी मांग है जो पोलैंड के हड़ताली मजदूरों ने सरकार के समक्ष नहीं रखी? Right answer option number D, press पर लगी सेंसरशिप हटाई जाए। राइट आंसर ऑप्शन डी। अगला देखेंगे, पहली बार किस साम्यवादी शासनकाल देश में स्वतंत्र मजदूर संघ बनाने की मान्यता प्रदान की गई? Right answer option B, Poland में। निम्नलिखित में से किससे लोकतंत्र के विस्तार में मदद मिलता है? तो लोकतंत्र के विस्तार में मदद की अगर बात की जाए तो वयस्क मताधिकार व्यवस्था में मदद मिलता है। Right answer option A. Next question है, प्राचीन युग में निम्नलिखित में से किस देश में लोकतंत्र की व्यवस्था नहीं थी? तो कौन सा देश है जिसमें लोकतंत्र की व्यवस्था नहीं थी? तो ऑप्शन नंबर डी, रूस में लोकतंत्र की व्यवस्था नहीं थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्यक्ष लोकतंत्र आज किस देश में प्रचलित है? प्रत्यक्ष लोकतंत्र आज किस देश में प्रचलित है? तो स्विट्जरलैंड में प्रचलित है। Right answer option B. Next question, निम्नलिखित में से किससे लोकतंत्र के विकास में मदद नहीं मिलती है? लोकतंत्र के विकास में मदद नहीं मिलती है। राइट आंसर ऑप्शन बी, विदेशी शासन द्वारा आक्रमण। निम्नलिखित में से कौन संयुक्त राष्ट्र संघ का विशिष्ट अभिकरण नहीं है? संयुक्त राष्ट्र संघ का विशिष्ट अभिकरण नहीं है आसियान। कौन है? ASEAN. Right answer is option A. अगला देखेंगे, निम्नलिखित वाक्यांशों में से किसी एक वाक्य का चुनाव करके इस वाक्य को पूरा कीजिए। अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं में लोकतंत्र की जरूरत है ताकि, लोकतंत्र की जरूरत क्यों है? तो ये है क्योंकि यहाँ पर देखा जाए दुनिया के सभी देशों के साथ समान व्यवहार हो। Right answer option number D. अगला देखेंगे यहाँ पर कि संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव निम्नलिखित में से कौन है? संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव जो हैं वो इनमें से कौन? तो बान की मून। कौन? Ban Ki Moon. Right answer is option D. अगला देखेंगे, निम्नलिखित में से किसका संबंध प्रत्यक्ष जनतंत्र प्रणाली से नहीं है? तो प्रत्यक्ष जनतंत्र प्रणाली से नहीं है जनता द्वारा अपने प्रतिनिधियों का निर्वाचन। Right answer is option D. अगला देखेंगे कि लोकतंत्र के कितने रूप हैं? लोकतंत्र के दो रूप है। कितने रूप हैं? दो रूप है। Right answer option A. इसके बाद देखेंगे कि संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को हुई। Right answer option C. निम्नलिखित में से कौन सा देश है जहां सबसे पहले जनता को सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार प्राप्त हुआ था? तो ये न्यूजीलैंड है। कौन सा देश है? न्यूजीलैंड है। Right answer option D. अगला देखेंगे, नेपाल में प्रथम संविधान कब बना? तो नेपाल में प्रथम संविधान जो बना वो 1948 में बना। Right answer option B. Next question है, लोकतंत्र जनता का जनता के द्वारा जनता के लिए शासन प्रणाली है। लोकतंत्र की यह परिभाषा किसने दी थी? तो ये परिभाषा अब्राहम लिंकन के द्वारा दी गई है। Right answer option C. अब देखेंगे यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन, आयेदे कहाँ के निर्वाचित राष्ट्रपति थे? आयेदे कहाँ के निर्वाचित राष्ट्रपति थे? तो ये भारत के निर्वाचित राष्ट्रपति थे। Right answer is option number D. क्या हो जाएगा इसका राइट? सॉरी यहाँ पर गलत हो रहा है। आ, आयादे जो थे ये आयादे जो थे ये चील के निर्वाचित राष्ट्रपति थे। चीली चिली के निर्वाचित राष्ट्रपति थे। Right answer is option A. अगला देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा संयुक्त राष्ट्र संघ का अंग नहीं है? तो संयुक्त राष्ट्र संघ का जो अंग नहीं है वो दक्षिण है। Right answer is option C.
नेक्स्ट, सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्यों के संबंध में कौन सा विकल्प सही है? कौन सा विकल्प है यहाँ पर जो सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य के रूप में सही है? Right answer option number D, संयुक्त राज्य अमेरिका, ब्रिटेन, रूस, फ्रांस, रूस, फ्रांस और चीन। Right answer option D. अगला है, सुरक्षा परिषद में वीटो अधिकार किसे प्राप्त है? तो सुरक्षा परिषद में जो वीटो अधिकार प्राप्त है वो सिर्फ सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्यों को प्राप्त है। राइट आंसर ऑप्शन ए। अब यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि निम्नलिखित जोड़ों का परीक्षण किए करें और दिए गए कूटों में से सही कूट की पहचान करें। तो संयुक्त राष्ट्र संघ के अंग हो जाएगा और सदस्यों की संख्या हो जाएगी। तो यहाँ पर हम लोग जैसे कि देख पा रहे हैं तो क्या सही जवाब हो जाएगा कि महासभा। तो महासभा की सदस्यों की संख्या कितनी है? 193 है। कितनी है? 193 है। इसके बाद देखेंगे तो सुरक्षा परिषद, तो सुरक्षा परिषद के सदस्यों की संख्या 15 है। कितनी है? 15 है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के सदस्यों की संख्या कितनी है? तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में भी सदस्यों की संख्या 15 है। कितनी है? 15 है। और इसके बाद आर्थिक सामाजिक परिषद के सदस्यों की संख्या 54 है। तो इस प्रकार से जो हमारा सही जवाब होगा ये क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। Right answer option number C. तो इसी प्रकार से हमारे और भी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल के साथ में बने रहें। यहाँ पर आपको कम समय में और अच्छी तैयारी मिल जाएगी। अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और देखिए वीडियो अगर अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।